Hello friends, welcome to ABHIPEDIA powered by Abhimanyu IAS। दोस्तों, STATE CIVIL SERVICES की प्रिपरेशन, बहुत सारे ऐसे एस्पिरेंट होते हैं जो STATE CIVIL SERVICES EXAM की प्रिपरेशन, प्रिपरेशन कर रहे हैं और सिर्फ अपने राज्य का STATE CIVIL SERVICES का एग्जाम का एग्जाम ही दे पाते हैं। रीजन, भारत के किसी भी राज्य का कोई भी एस्पिरेंट जो है वो किसी दूसरे राज्य का STATE CIVIL SERVICES का एग्जाम दे सकता है as per the constitution, but बहुत सारे एस्पिरेंट होते हैं जो ऐसा नहीं करते हैं। अब रीजन पीछे ये रहता है कि थोड़ा सा पेपर पैटर्न का डिफरेंस, क्योंकि दोनों हर दूसरे स्टेट के अंदर और अपने स्टेट के अंदर क्या चेंजेस रहते हैं। एक तो रहता है एग्जाम पैटर्न का थोड़ा सा डिफरेंस, किसी स्टेट के पीसीएस में 4 पेपर होते हैं, किसी स्टेट के पीसीएस मेंस में 7 पेपर होते हैं, किसी स्टेट के CIVIL SERVICES मेंस में 8 पेपर होते हैं, किसी स्टेट के प्रीलिम्स में, अ, जो सी सेट है वो आता है, कहीं पे नहीं आता, कहीं पे नेगेटिव मार्किंग होती है, कहीं पे नहीं होती है। तो थोड़ा बहुत ये डिफरेंस रहता है। और जो अगला डिफरेंस रहता है वो रहता है स्टेट की जीके का और लैंग्वेज का। अगर आप किसी दूसरे स्टेट के लिए जा रहे हो, किसी दूसरे स्टेट का CIVIL SERVICES का एग्जाम देने वाले हो, तो वहां पे आपको उस स्टेट का जीके और उस स्टेट की लैंग्वेज आता होना मैंडेटरी है, क्योंकि एग्जाम में पूछा जाता है। तो ये चेंजेस रहते हैं, अदरवाइज आप किसी भी दूसरे राज्य का STATE CIVIL SERVICES का एग्जाम दे सकते हो। और बहुत सारे एस्पिरेंट होते हैं जो इस वजह से एग्जाम नहीं दे पाते या फिर वो प्रिपेयर ही नहीं करते। अगर आप STATE CIVIL SERVICES के एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आपको दूसरे राज्यों का एग्जाम भी देना चाहिए। भारत के किसी भी राज्य का कोई भी एस्पिरेंट किसी भी राज्य का एग्जाम दे सकता है। और आपकी प्रिपरेशन को बूस्टअप करवाने के लिए, आपकी मदद करने के लिए ABHIMANU IAS आपके लिए लेके आया है एक combined state civil services exam preparation course. This course will definitely help you to crack the PCS, the State Civil Services exam of any state. आपको हर स्टेट का जो जीके है या लैंग्वेज है वो हमारी तरफ से कवर करवाया जाएगा। हम हर स्टेट के जीके आपको कवर करवाएंगे। ABHIMANU IAS जो कि पिछले 22 सालों से यूपीएससी CIVIL SERVICES और STATE CIVIL SERVICES की फील्ड में काम कर रहा है, मोर देन 1500 सिलेक्शन हम दे चुके हैं पिछले 22 सालों के अंदर अंदर, जिसमें टॉप रैंकर्स भी प्रोड्यूस हैं किए हैं ABHIMANU IAS ने in the form of state civil services. तो STATE CIVIL SERVICES के लिए अगर आप प्रिपेयर कर रहे हैं तो ये कोर्स आपको डेफिनेटली हेल्प करेगा। इस कोर्स के बारे में बाकी की जानकारी मैं आपको अंत में दूंगा। आज के इस वीडियो के अंदर हम मेनली जानेंगे कि एक स्टेट के बारे में, एक स्टेट के पीसीएस के बारे में, उसमें क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया रहता है, क्या एग्जाम पैटर्न रहता है, क्या, अ, सिलेक्शन प्रोसेस आपको देखने को मिलेगा, क्या क्वालिफिकेशन रहती है। तो दिस इज पंजाब। आज हम बात करेंगे PUNJAB civil SERVICES EXAM की। पीसीएस भी बोलते हैं। PUNJAB civil SERVICES का जो एग्जाम है ये पीपीएससी बोले तो पंजाब पब्लिक सर्विस कमीशन के द्वारा कंडक्ट किया जाता है, ऑर्गेनाइज करवाया जाता है। हर राज्य के अंदर अपना एक पब्लिक सर्विस कमीशन होता है जो कि उस स्टेट के अंदर CIVIL SERVICES EXAM या फिर ग्रुप ए या ग्रुप बी की जो रिक्रूटमेंट होती है उसको कंडक्ट करवाने का काम करता है। तो आज का हमारा जो विषय रहेगा वो रहेगा पंजाब पब्लिक सर्विस कमीशन को लेके हम बात करेंगे पीसीएस की, PUNJAB civil SERVICES का एग्जाम। देखिए, देखते हैं आगे। सबसे पहले तो नंबर ऑफ वैकेंसीज कितनी आ रही हैं सालों से, ठीक है, लास्ट एक दो देख लेते हैं। अभी 2020-21 की बात करूं तो इसका सिलेक्शन प्रोसेस अभी कुछ टाइम पहले ही खत्म हुआ है 2021 में। बेसिकली वैकेंसी तो 2020 में ही आ गई थी, जिसमें 77 वैकेंसी आप देख सकते हो, 77 वैकेंसीज आई थी इस बार पीसीएस को लेके, ठीक है। और उससे पहले 2018 में आया था, 2019 में खत्म हुआ था, दैट इज 67, वो था 67, ठीक है। 2020 में एग्जाम नहीं हुआ क्योंकि कोविड 19 चल रहा था, तो उस वक्त नोटिफिकेशन नहीं आया। 2020 लास्ट में आया था, 2021 में इसका खत्म हो गया। और अभी 2021 में आगे फर्दर 2021-22 में इसका एग्जाम जरूर कंडक्ट किया जाएगा, पीसीएस को लेकर रिक्रूटमेंट जरूर की जाएगी पंजाब पब्लिक सर्विस कमीशन के द्वारा। अब आगे देखते हैं, यहाँ पे एज लिमिट की अगर मैं बात करूं, एज लिमिट के बारे में देखें तो मिनिमम एज लिमिट जो होती है, मिनिमम एज जो एक कैंडिडेट की होनी चाहिए वो होनी चाहिए 21। मिनिमम एज यहाँ पे कैंडिडेट की होनी चाहिए 21, और मैक्सिमम कितनी हो सकती है, मैक्सिमम 37 ईयर। बेसिकली पंजाब गवर्नमेंट के सभी एग्जाम्स में इतना ही रहता है, तो पीसीएस में भी इतना ही। बाकी हाँ, अगर आप डीएसपी वगैरह के लिए अप्लाई करते हैं तो डीएसपी के लिए जो मैक्स एज होती है वो 28 है। डीएसपी के लिए जो मैक्स एज है वो 28 है। बाकी अगर आपके पास कोई कैटेगरी है, ठीक है, कोई रिजर्वेशन है, तो आपको यहाँ पे रिलैक्सेशन मिल जाएगा कैटेगरी के accordingly, SC, BC, OBC, physically challenge या एक्स सर्विसमैन, किसी अकॉर्डिंगली आपको मिल जाएगा यहाँ पे क्या रिलैक्सेशन, बट जनरल के लिए रहता है। उसके बाद बात करते हैं एजुकेशन क्वालिफिकेशन, ग्रेजुएशन डिग्री चाहिए होती है किसी भी फील्ड में हो। एजुकेशन के लेके बात करूं तो ग्रेजुएशन की डिग्री वो किसी भी फील्ड में हो। अब सिलेक्शन प्रोसेस की तरफ बढ़ते हैं तो यहाँ पर एग्जाम पैटर्न की बात करें तो तीन पेपर रहते हैं, तीन प्रोसेस रहते हैं। सबसे पहले प्रीलिम्स का एग्जाम होता है जो सिर्फ स्क्रीनिंग के लिए है, जो आपको मेंस तक लेके जाएगा, बाद में उसका कोई वैल्यू नहीं है, वो कोई काउंट नहीं होता। मेन आपका जो फाइनल सिलेक्शन में मार्क्स काउंट होते हैं वो मेन रिटन एग्जाम के होते हैं और पर्सनैलिटी टेस्ट के होते हैं, और पर्सनैलिटी टेस्ट के होते हैं। तो मेन रिटन एग्जाम की बात करें और पर्सनैलिटी टेस्ट की बात करें या प्रीलिम्स की बात करें तो हम तीनों का पैटर्न देखते हैं। सबसे पहले मैं बात करूंगा प्रीलिम्स की। प्रीलिम्स मैंने बताया स्क्रीनिंग के लिए है सिर्फ। प्रीलिम्स में दो पेपर होते हैं। सबसे पहले पेपर वन होता है जनरल स्टडीज का पेपर होगा, जिसमें आपको पूरा जीएस पूछा जाएगा, ठीक है, history, polity, geography, Punjab GK, सब कुछ। 100 क्वेश्चन आएंगे, 100 क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। एक क्वेश्चन दो नंबर का होता है, टोटल मार्क्स जो रहेंगे वो 200 रहेंगे, 200 200 नंबर के दोनों पेपर होते हैं और दो घंटे का आपको समय मिलेगा। ओएमआर शीट पे पेपर होता है ऑफलाइन, क्लियर। तो प्रीलिम्स का एग्जाम है ये। और सेकंड पेपर जो आपका रहता है पेपर टू, ये सी सेट होता है, that is a civil services aptitude test. जो यूपीएससी की तैयारी करते हैं उनको पता होगा सी सेट के बारे में। 80 क्वेश्चंस आते हैं सी सेट में, यहाँ पे ढाई नंबर का एक क्वेश्चन होता है 2.5 मार्क्स का, और टोटल 200 मार्क्स का पेपर होता है सी सेट का। और टू आवर्स मिलते हैं यहाँ पे, टू आवर्स, यानी कि दोनों पेपर ही 200 200 नंबर के और दोनों पेपर में ही 200 200, अ, नंबर का दो दो, दो सौ, दो सौ टोटल मार्क्स रहते हैं और दो दो घंटे मिलते हैं, ठीक है। बट उसमें 100 क्वेश्चंस आते हैं, उसमें 80 क्वेश्चंस आते हैं।
अगला नेक्स्ट पॉइंट यहाँ पे इंपॉर्टेंट ये है कि इसमें नेगेटिव मार्किंग नहीं होती। PUNJAB pcs में नेगेटिव मार्किंग अब तक नहीं होती है। नेक्स्ट वाले में अगर आ जाए तो आपको नोटिफाई कर दिया जाएगा, बट अभी तक इसमें नेगेटिव मार्किंग नहीं होती, नेगेटिव मार्किंग नहीं होती, ठीक है। तो ये प्रीलिम्स का एग्जाम है आपका, ध्यान रखना इसको, प्रीलिम्स के एग्जाम को। उसके बाद आगे मेंस की तरफ बढ़ते हैं। This is our mains pattern. Mains में सात पेपर होते हैं, मेंस में सात पेपर होते हैं। सबसे पहले जनरल इंग्लिश का एग्जाम होता है, हंड्रेड मार्क्स का, तीन घंटे की ड्यूरेशन होगी। सबके सातों के सातों पेपर डिस्क्रिप्टिव इन नेचर है, और वो जो दो पेपर थे प्रीलिम्स वाले वो ऑब्जेक्टिव थे, ठीक है, एमसीक्यू पैटर्न में। ये यहाँ पर सब्जेक्टिव रहेंगे डिस्क्रिप्टिव में। उसके बाद जनरल पंजाबी का पेपर होता है, जो कि आपको पंजाबी में लिखना है, ठीक है, सौ नंबर का होगा, तीन घंटे इसके लिए मिलेंगे। उसके बाद जनरल एसे का आपका पेपर होता है, या आप इंग्लिश में लिख सकते हैं या आप पंजाबी में लिख सकते हैं, आपकी मर्जी रहेगी, ठीक है। डेढ़ सौ नंबर का ही रहता है, डेढ़ सौ नंबर का ही रहता है, तीन घंटे इसको लेके मिलेंगे, तीन घंटे। उसके बाद आपके जीएस के चार पेपर होते हैं, ठीक है, टॉपिक वाइज डिवाइड किए हुए आपके जीएस के चार पेपर होते हैं। पहला पेपर जो उसमें हिस्ट्री जियोग्राफी सोसाइटी आता है, ठीक है, चारों के चारों पेपर ढाई सौ ढाई सौ नंबर के हैं, चारों के चारों में तीन तीन घंटे मिलेंगे, चारों के चारों में तीन तीन घंटे मिलेंगे। General studies paper two, Indian constitution polity आ गया, गवर्नेंस आईआर आ गया। उसके बाद paper three economy stats and security issues आ गए। उसके बाद paper four science and tech environment problem solving and decision making आ गया। तो ये सात पेपर रहते हैं मेंस के अंदर। मेंस के अंदर ये सात पेपर आपके कंडक्ट किए जाते हैं। इन सातों पेपर्स में आपको जो एग्जाम है एग्रीगेट आपको 45% मार्क्स लेने होते हैं एटलीस्ट, और इंडिविजुअल भी हर सब्जेक्ट में कम से कम आपके पास 35% आने चाहिए, ठीक है। इंडिविजुअल भी कम से कम 35% आपके हर एग्जाम में आने चाहिए, 35%। तो और एग्रीगेट ओवरऑल सबका मिला के 45% एटलीस्ट होना चाहिए, तभी आप क्वालिफाई करेंगे। उसके बाद कट ऑफ भी होगी, तभी आप आगे बढ़ पाएंगे। और ये आप देख सकते हैं थाउजेंड और साढ़े तेरह सौ ये हो गया, थर्टीन फिफ्टी, और डेढ़ सौ नंबर का यहाँ पर इंटरव्यू रहता है। तो टोटल पंद्रह सौ नंबर में से आपका सिलेक्शन होता है, पंद्रह सौ नंबर में से आपका सिलेक्शन होता है, क्योंकि जो प्रीलिम्स था वो सिर्फ स्क्रीनिंग नेचर में था, उसके मार्क्स काउंट नहीं होते। पर्सनैलिटी टेस्ट या इंटरव्यू यहाँ पर डेढ़ सौ नंबर का रहता है, डेढ़ सौ और साढ़े तेरह सौ का हमारा मेंस का एग्जाम था, पंद्रह सौ में से आपका फाइनल सिलेक्शन किया जाता है। जो एस्पिरेंट अच्छा पढ़ाई करते हैं, अच्छी स्टडी करते हैं और अपने आप को बूस्टअप रखते हैं, वो यहाँ पर मेंस को क्रैक कर लेते हैं और इंटरव्यू क्रैक करके बन जाते हैं ऑफिसर। ऑफिसर इस बार भी बहुत सारे बच्चों ने क्रैक किया, बहुत सारे बच्चे यहाँ पर जॉब लगे। आप इंटरव्यूज देख सकते हैं, उनके पड़े हुए मॉक इंटरव्यू चैनल के ऊपर आप देख सकते हैं, ठीक है। नंबर वन रैंक, ठीक है, और भी रैंक्स थे जिन्होंने यहाँ पे अच्छा रैंक हासिल किया पंजाब के अंदर। तो पर्सनैलिटी टेस्ट डेढ़ सौ नंबर का और मेंस रिटन तेरह सौ पचास नंबर का और चार सौ नंबर का हमारा प्रीलिम्स था, जो कि सिर्फ स्क्रीनिंग इन नेचर था, स्क्रीनिंग में था। तो ये हमने पैटर्न जाना, सिलेक्शन प्रोसेस जाना कि पंजाब में किस तरह से क्राइटेरिया रहता है पीसीएस को लेके। तैयारी और सिलेबस के बारे में भी आपको बता दूंगा, अगर किसी को डाउट रहता है तो कमेंट सेक्शन में पूछ लेना अपना डाउट। अब बात करेंगे कोर्स की। मैंने आपको बताया ABHIMANU IAS आपके लिए लेके आया है एक Combined State civil services का एग्जाम प्रिपरेशन कोर्स। ये कोर्स आपको डेफिनेटली हेल्प करेगा आपके एग्जाम को क्रैक करने के लिए, STATE CIVIL SERVICES के एग्जाम को क्रैक करने के लिए, क्योंकि ABHIMANU IAS पंद्रह पंद्रह सौ से ज़्यादा सिलेक्शन दे चुका है पिछले 22 सालों के अंदर अंदर। तो बहुत सारे एस्पिरेंट्स हमारे हैं जो ऑलरेडी CIVIL SERVICES में अपनी सेवा निभा रहे हैं, ठीक है। बहुत सारे ऐसे एस्पिरेंट्स हैं जो ऑलरेडी वर्क कर रहे हैं, तो आप भी उनकी लिस्ट में शामिल हो सकते हैं। तो ज्वाइन दिस कोर्स, छः महीने का ड्यूरेशन रहेगा इस कोर्स का। छः महीने के अंदर अंदर आपको totally pre prelims plus mains का सी सेट, जी एस और स्टेट आपका कवर करवा दिया जाएगा। आप चाहें, जिन स्टूडेंट्स को डाउट लगता है कि कोर्स परचेज करने से पहले आप 20 डेज तक का फ्री ट्रायल ले सकते हैं, 20 दिन का ट्रायल, 20 डेज का आपको ट्रायल मिल रहा है फ्री में। 20 डेज आप ट्रायल लीजिए, फिर डिसाइड कीजिए कि आपको कोर्स अच्छा लग रहा है या नहीं। 20 डेज का free trial and there is a module wise course of modern history which is totally free, ठीक है, जो कि आपको डेमो में मिल रहा है। जो 20 डेज का जो आपको कोर्स मिलेगा, 20 डेज के जो आपको लेक्चर मिलेंगे, that is of module course of modern history. Modern history के आपको लेक्चर ये प्रोवाइड किए जाएंगे, दैट, uh, जो कि, जो कि ABHIMANU IAS की एक्सपर्ट फैकल्टीज के द्वारा डिलीवर किए जाते हैं। And join this course and join the toppers league of Abhimanyu IAS by cracking the state civil services exam of next. तो आज ही अपना डेमो रजिस्टर करें, नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, वहां पे जाके खुद को रजिस्टर कीजिए एंड हमारा डेमो अटेंड कीजिए। कोर्सेज के बारे में अगर किसी तरह का डाउट आता है, you can write in the comment section. Comment section में किसी भी तरह का डाउट पूछिए, कोर्सेज को चेकआउट कीजिए एंड अच्छा लगे तो परचेज कीजिए। किसी भी तरह की डाउट और क्वेरी के लिए आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। तो PUNJAB civil SERVICES की अगर हम आज हमने बात की है, नेक्स्ट में हम अनदर स्टेट की बात भी करेंगे। तो it's all for today. Thank you so much. Don't forget to subscribe the channel and press the bell, bell icon. And video अच्छा लगे तो लाइक कमेंट शेयर करना नहीं भूलना। It's all for today. Thank you so much.